Hey guys, welcome back to my channel. Guys, आज इस वीडियो हम बनाने वाले हैं डिज़ाइनर फ्रंट सेट कुर्ती, जिसके लिए यहाँ पे मैंने प्लेन फैब्रिक लिया हुआ है जो है three metre. So guys, let's get started. देखिए, सबसे पहले फैब्रिक को हमने इस तरह से फोर फोल्ड किया हुआ है। इसकी लेंथ मैंने ली है फिफ्टी इंचेस, तो टोटल लेंथ मैंने ली है फिफ्टी इंचेस। अब यहाँ से हम मार्किंग करना स्टार्ट करेंगे। तो शोल्डर का पार्ट मैं लूँगी सेवन इंचेस, आर्म होल भी मैं लूँगी यहाँ पे सेवन इंचेस। तो सेवन इंचेस डाउन पे हमें एक मार्क कर लेना है। उसके बाद हम यहाँ पे दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करते हुए लाइन ड्रॉ कर लेंगे। देखिए, यहाँ पे आएगा हमारा चेस्ट का पार्ट, तो वो मैं लूँगी यहाँ पे इलेवन इंचेस। यहाँ पे चेस्ट का जो भी मेजरमेंट हो उसे डिवाइड बाई फोर कर लेना है, प्लस उसमें हम टू इंचेस ऐड करेंगे स्विंग अलाउंस के लिए। तो ये हो गया हमारा चेस्ट पार्ट। ऊपर से कमर की लेंथ है फिफ्टीन इंचेस, तो फिफ्टीन पे हमें एक मार्क कर लेना है। और यहाँ पे आएगी हमारी कमर की चौड़ाई, वो मैं लूँगी यहाँ पे टेन इंचेस, तो यहाँ पे टेन पे हम मार्क कर लेंगे। अब यहाँ पे हम दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करते हुए लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इस पॉइंट को हमें क्रॉस में नीचे तक एक्सटेंड कर लेना है हमारी लेंथ तक। तो जितना फ्लेयर चाहे आप यहाँ से क्रॉस में एक्सटेंड कर सकते हैं। आर्म होल मैंने लिया था सेवन इंचेस, उसका हाफ होता है थ्री पॉइंट फाइव, तो यहाँ पे हमें एक मार्क करना है। और यहाँ से हमारा आर्म होल का कर्व शुरू होगा। तो मैंने इस तरह से राउंड शेप देते हुए आर्म होल को ड्रॉ कर लिया है। नेक की चौड़ाई मैं लूँगी यहाँ पे थ्री इंचेस और लेंथ मैं लूँगी यहाँ पे थ्री इंचेस। उसके बाद हम राउंड में शेप ड्रॉ कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमने शेप को ड्रॉ कर लिया है। इस पार्ट को हमें कट करना है। नीचे की तरफ हल्का सा हम राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। तो इस तरह से हमने मार्किंग कंप्लीट कर ली है। इस पार्ट को हम कट कर लेंगे। तो ये हमने इस तरह से कट कर लिया है। इसमें से हमें जो हमारा बैक का पार्ट है उसे सेपरेट कर लेना है और ये जो हमारा फ्रंट का पार्ट है उसे वापस हम अच्छे से टू फोल्ड कर लेंगे।
टू फोल्ड करने के बाद ही जो हमारा नेकलाइन है उसे हमें यहाँ पे चेंज करना है। तो लेंथ मैं रखूँगी फ्रंट की सिक्स एंड हाफ इंचेस। तो यहाँ पे सिक्स एंड हाफ इंचेस पे हमें इस से मार्क कर लेना है। उसके बाद यहाँ से हम वी शेप ड्रॉ कर लेंगे। तो इस लाइन को यहाँ तक हमें एक्सटेंड कर लेना है और शेप को ड्रॉ कर लेना है। तो ये हमारा फ्रंट का हमने नेक ड्रॉ कर लिया है, इसे हमें कट करना है। तो नेक को यहाँ पे हमने कट कर लिया है। अब यहाँ से जहाँ पे हमारी नेकलाइन ख़त्म होती है, यहाँ से हम कट लगा के इसे दो हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे। तो इस तरह से हमारी फ्रंट में स्लिट बन जाएगी, जिसके लिए यहाँ पे हमें इसे दो हिस्सों में डिवाइड कर लेना है सबसे पहले। अब स्लीव्स को कट करने के लिए फैब्रिक को हमने फोर फोल्ड किया हुआ है। फोर फोल्ड मैंने लिया है अप्रॉक्स नाइन इंचेस जितना। अब यहाँ से थ्री इंचेस डाउन पे हमें एक मार्क करना है और इस लाइन को हमें इस तरह से शेप को ड्रॉ कर लेना है। यहाँ से जो हमने मार्किंग की थी, यहाँ से लेंथ मैंने ली है यहाँ पे एटीन इंचेस और जहाँ पे हमारी लेंथ ख़त्म होती है वहाँ पे आएगी हमारी स्लीव्स की चौड़ाई, वो मैं लूँगी सिक्स इंचेस। उसके बाद हम दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करते हुए शेप को ड्रॉ कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने ड्रॉ कर लिया है, इस पार्ट को हमें कट करना है। तो स्लीव्स को मैंने यहाँ पे कट कर लिया है, इसे हम ओपन करेंगे। तो ओपन करने के बाद हमारे पास इस तरह के दो पीस हैं। अब बढ़ते हैं स्टिचिंग की ओर। तो सबसे पहले ये हमारा राइट पार्ट है, जिसके ऊपर दूसरा पार्ट हम उल्टा रखेंगे और जो हमारा फ्रंट का पार्ट हमने दो हिस्सों में कट किया था उसे हमें ज्वाइन करना है। तो दोनों पार्ट्स को हम अच्छे से मिला लेंगे और यहाँ से हमें सिलाई करके दोनों को ज्वाइन करना है। तो यहाँ से हम लेंथ को मार्क करेंगे। तो ऊपर से हमें 21 इंचेस तक इसे ज्वाइन करना है। तो यहाँ से हम लाइन को ड्रॉ कर लेंगे। तो अप्रॉक्स हमें वन इंच के डिफरेंस पे लाइन को ड्रॉ करना है। तो जहाँ तक हमने मार्किंग की है वहाँ तक हमें सिलाई करके इसे ज्वाइन करना है। तो यहाँ तक मैंने सिलाई लगा दी है। अब जो हमारा बैक साइड है उसमें हमें इसे हमें बैक साइड पे टर्न करना है।
और ये जो हमारा फैब्रिक है उसे हमें बैक साइड पे इसे से डबल फोल्ड कर लेना है और डबल फोल्ड करके हम सिलाई कर लेंगे। इस तरफ भी हमें इसी तरह से बैक साइड पे डबल फोल्ड करके सिलाई कर लेना है। तो हमारी यहाँ पे स्लिट तैयार हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पे फ्रंट में स्लिट बना ली है। मैंने इस तरह से बैक साइड पे डबल फोल्ड कर लिया है। अब हमें हमारा नेकलाइन तैयार करना होगा। तो मैंने इस तरह से वी शेप में स्ट्रिप को कट कर लिया है, जिसे हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और यहाँ पे आपको सिलाई कर लेना है। इसी तरह से बैक पार्ट में भी मैंने उसी शेप का स्ट्रिप कट किया हुआ है, जिसे हम उल्टा रख के यहाँ पे सिलाई कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने सिलाई लगा दी है। हल्के हल्के हम नॉचेस लगाएंगे, तो ध्यान रखें कि आपकी सिलाई ना कटे। उसके बाद इस स्ट्रिप को हम बैक साइड पे टर्न करेंगे और बैक साइड पे आपको डबल फोल्ड करके सिलाई कर लेना है। तो इस तरह से हमारा नेक तैयार हो जाएगा। इसी तरह से बैक का नेक भी हमें तैयार करना है। सिंपली इसे बैक साइड पे आपको डबल फोल्ड कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे नेक तैयार कर लिया है। अभी हमारा राइट पार्ट है जिसके ऊपर बैक का पार्ट हम इस तरह से उल्टा रख लेंगे और यहाँ पे आपको दोनों को अच्छे से मिलाने के बाद शोल्डर फिटिंग करनी है। तो दोनों तरफ हम सिलाई करके शोल्डर फिटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने शोल्डर फिटिंग कर ली है। अब हमें स्लीव्स को ज्वाइन करना है। तो ये हमारा राइट पार्ट है जिसके ऊपर स्लीव्स को हम उल्टा रखेंगे और दोनों तरफ से सिलाई करके स्लीव्स को यहाँ पे ज्वाइन कर लेंगे। इसी तरह से यहाँ पे भी हमें स्लीव्स को उल्टा रख के सिलाई कर लेना है। राइट पार्ट के ऊपर स्लीव्स को हम उल्टा रखेंगे और दोनों तरफ से सिलाई करके हम यहाँ पे ज्वाइन कर लेंगे। स्लीव्स को ज्वाइन करने के बाद हमें स्लीव्स की बॉर्डर फोल्ड करनी है। तो इसे सिंपली बैक साइड पे डबल फोल्ड करके हमें सिलाई कर लेना है। तो दोनों स्लीव्स की बॉर्डर हम इसी तरह से फोल्ड कर लेंगे। यहाँ पे हमने बॉर्डर को भी फोल्ड कर लिया है। अब हम इसे रॉन्ग साइड पे टर्न करेंगे फिटिंग के लिए। तो मैंने इस तरह से इसे रॉन्ग साइड पे टर्न कर लिया है। अब यहाँ पे मैं लूँगी चेस्ट का पार्ट, तो वो मैं लूँगी यहाँ, यहाँ पे 19 इंचेस। यहाँ पे चेस्ट का जो भी मेजरमेंट है उसे हाफ करके उसमें 1 इंच ऐड कर लेना है लूजिंग के लिए। ऊपर से कमर की लेंथ है 15 इंचेस, तो 15 पे हमें एक मार्क कर लेना है। और यहाँ पे आएगी हमारी कमर की चौड़ाई, वो मैं लूँगी यहाँ पे 16 इंचेस। उसके बाद हम दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर लेंगे।
स्लीव्स की चौड़ाई मैं लूँगी यहाँ पे फाइव एंड हाफ इंचेस और इस लाइन को हम यहाँ तक एक्सटेंड कर लेंगे। और ये जो हमारा पॉइंट है उसे हमें क्रॉस में नीचे तक एक्सटेंड कर लेना है हमारी लेंथ तक। तो इस तरह से यहाँ पे हमें फिटिंग कर लेना है। तो जैसा हमने ड्रॉ किया है वैसे हमें यहाँ पे सिलाई करके इसकी फिटिंग करना है। फिटिंग करके हमने इस तरह राइट साइड पे टर्न कर लिया है। अब लास्ट में हम नीचे की बॉर्डर को फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे हमें इस तरह से बैक साइड पे डबल फोल्ड करना है और डबल फोल्ड करके हमें सिलाई करते जाना है तो हमारी बॉर्डर फोल्ड हो जाएगी। तो बॉर्डर को हमने फोल्ड कर लिया है और ये जो हमारी जॉइनिंग है यहाँ पे हम बटन लगाएंगे। तो यहाँ पे आप कोई भी रेडीमेड बटन लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पे इस तरह से बटन लगा दिए हैं और इस कुर्ती कुर्ती के साथ आप बेल्ट को भी अटैच कर सकते हैं इस तरह से। तो फाइनली इसी के साथ ही हमारी डिज़ाइनर फ्रंट स्लिट कुर्ती बिल्कुल तैयार है। गाइस, तैयार हमारी डिज़ाइनर कुर्ती। अगर आपको हमारा डिज़ाइन अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और गाइस अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ उस बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारे आने वाली कोई वीडियोस को मिस ना करें। Thanks for watching, bye bye.